Hello everyone, welcome back to Pocket Maths. आज हम straight line कंटिन्यू कर रहे हैं और इस वीडियो का हमारा टॉपिक है distance of a point from a line. तो आइए देखते हैं, अगर हमको मान लीजिए एक कोई भी पॉइंट दे दिया है, let's say point P which is given as x one comma y one, और एक लाइन दे दी है L which is given as a x plus b y plus c equal to zero. तो अब हमको निकालना क्या है बच्चों, distance of, of this point P from the given line. अब सबसे पहले समझने वाली बात यह है कि not in, not only in case of line but किसी भी कर्व में अगर हमको कोई भी मान लीजिए कर्व दे दिया है और एक पॉइंट दे दिया है P, अगर हमको इस पॉइंट का डिस्टेंस निकालना है इस कर्व के साथ तो वो हम हमेशा निकालते हैं अलोंग इट्स नॉर्मल। नॉर्मल क्या होती है आगे भी हम देखेंगे, बट बोला जाए तो नॉर्मल एक ऐसी लाइन होती है, नॉर्मल एक ऐसी लाइन होती है जो किसी भी कर्व को परपेंडिकुलरली काटती है। फॉर एग्जाम्पल अगर ये मेरा कर्व था, कर्व पे अगर मैं टेंजेंट बनाऊंगा तो ये जो भी लाइन होगी मेरी ये इसको परपेंडिकुलरली काटेगी, तो इसको मैं नॉर्मल बोलता हूं। तो जब भी मैं किसी भी पॉइंट से किसी भी कर्व का डिस्टेंस मेजर करता हूं वो उसके नॉर्मल पे मेजर करूंगा। तो यहां पर देखिए, अगर हमको इस पॉइंट का डिस्टेंस इस लाइन के साथ मेजर करना है तो वो क्या होगा बच्चों, यहां पर वो डिस्टेंस होगा इस पॉइंट का इस लाइन के साथ परपेंडिकुलर के अलोंग डिस्टेंस, मतलब length of the perpendicular from the point of the line. तो अगर ये पॉइंट मेरा x one comma y one है और line a x plus b y plus c है, ये पॉइंट मान लीजिए मैंने मार्क कर दिया एम, तो distance between P and M, ये जो मेरा पी एम डिस्टेंस है ये हो जाएगा मेरा distance of the point from the line, which is given by, इसका एक बहुत ईजी सा फॉर्मूला है, a x one plus b y one plus c upon under root of a square plus b square. मतलब आसान भाषा में बोला जाए तो सबसे पहले इस लाइन की इक्वेशन के अंदर आप x की जगह एक्स वन रख देंगे, y की जगह वाई वन रख देंगे और उस पूरे को हम डिवाइड कर देते हैं under root of a square plus b square. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है और बहुत बार यूज आता है, बट हम इसमें डेरिवेशन नहीं देखेंगे कि ये फॉर्मूला कैसे आया, क्यों आया, वो हम डिटेल कोर्स में देखेंगे। रिवीजन के लिए बस इतना इंपॉर्टेंट है कि ये फॉर्मूला आपको याद रहना चाहिए। और जस्ट इन केस अगर आपको फॉर्मूला कल को याद नहीं रहता तो नॉर्मल वे में भी आपको निकालना आना चाहिए। तो आइए हम देखते हैं बिना फॉर्मूला के अगर हमको डिस्टेंस निकालना है इस लाइन का, इस लाइन से इस पॉइंट का, तो कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस पॉइंट से इस लाइन पे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेंगे जो मीट करेगी आपकी एम पे।
तो यहाँ पर हमको लाइन एल, इसका स्लोप पता है, इसका स्लोप पता है, स्लोप क्या है इसका आप सब निकाल सकते हैं आराम से। इसका स्लोप, स्लोप आ जाता है माइनस ए बाई बी, जिसके बेसिस पे ये जो हमारी लाइन पी एम है, ये जो हमारी लाइन पी एम है, पी एम का स्लोप कितना आ जाएगा, क्योंकि ये परपेंडिकुलर है तो पी एम का स्लोप कितना आ जाएगा, हमको पता है M one M two equal to minus one, तो जिसके बेसिस पे इसका जो स्लोप आ जाएगा it will be equal to mine, uh, sorry B by A. तो एक बार हमको स्लोप पता चल गया, एक पॉइंट पता है हमको, तो हम स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म से मान लीजिए y equal to m x plus c, जहाँ पर हमको m पता है, ये c इधर पे कैपिटल C लिख दिया है मैंने, अब हमको m पता है b बाई ए और x one comma y one इसके अंदर सेटिस्फाई करेगा, जिसके बेसिस पे हम कैपिटल C निकाल लेंगे। एक बार आपने कैपिटल C निकाल लिया, आपको इस लाइन की इक्वेशन पता चल गई। जब आपको इस लाइन की इक्वेशन पता है, आपको इस लाइन की इक्वेशन पता है, तो इन दोनों को सॉल्व करके हम डायरेक्टली एम पॉइंट निकाल सकते हैं। अब एक बार हमारे पास एम पॉइंट आ गया, हमारे पास पी पॉइंट पता है, तो डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करके हम सीधे सीधे पी एम पॉइंट निकालेंगे। आई होप ये आपको क्लियर हो। और अगर आपको डायरेक्टली स्लोप यूज नहीं करना तो हम पहले वीडियो में ये भी डिस्कस कर चुके हैं कि a x plus b y plus c अगर एक लाइन मेरे को दे रखी है तो any line perpendicular this line will be equal to b x minus a y plus d equal to zero. ये कोई भी लाइन होगी जो एल से परपेंडिकुलर होगी। अब हमको क्या दे रखा है, अब हमको एक ऐसी लाइन की इक्वेशन निकालनी है जो कि इस एल के परपेंडिकुलर हो, which is b x minus a y plus d equal to zero, और ये x one comma y one से पास हो रही हो। तो जब हम x one comma y one को इस लाइन के अंदर डालेंगे तो हमको उससे डी की वैल्यू मिल जाएगी। जब हमको डी की वैल्यू मिल जाएगी तो हमको क्लियरली इस लाइन पी एम की वैल्यू पता चल जाएगी, पी एम की इक्वेशन पता चल जाएगी। अब एक बार हमारे पास पी एम की इक्वेशन आ गई, हमारे पास एल की इक्वेशन है, तो उनको सॉल्व करके हम पॉइंट एम निकालेंगे। और वैसे ही जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में की, पिछले मेथड में किया, पी एम के बीच में हम डिस्टेंस निकाल लेंगे। Thank you so much.